Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डी ब्लॉक एलिमेंट्स के कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ और फीचर्स जो है हमारे पास variable oxidation state and catalytic activities वगैरह हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे वेरिएबल होती हैं डी ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर। हमने पिछली वीडियो में डी ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में पढ़ा था, उसकी बाइंडिंग एनर्जी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वगैरह हमने डिस्कस की थी। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जाकर देख लें। अभी हम स्टार्ट करते हैं Variable Oxidation States. तो जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं, आपको पता है कि उनके पास जो लास्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो एस के अंदर आती है और डी ऑर्बिटल के अंदर आती है। उनका जो डी ऑर्बिटल है वो भी पार्शली फिल होता है। उस डी ऑर्बिटल के अंदर वन टू टेन इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं और एस के अंदर वन टू टू इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं। तो आपको पता है कि लास्ट उनका क्या होता है शेल, उनका लास्ट शेल जो है वो एस होता है और सेकेंड लास्ट जो है वो हमारे पास डी होता है। सेकेंड लास्ट के अंदर उसका डी ऑर्बिटल होता है, लास्ट शेल के अंदर उसका एस ऑर्बिटल होता है। जैसे कि फ-, अ, किसी एलिमेंट का फोर जो है, फोर्थ शेल जो लास्ट शेल है, तो उसका जो सेकंड लास्ट होगा वो थर्ड होगा और थर्ड शेल के अंदर उसका डी ऑर्बिटल होगा, जबकि फोर्थ शेल के अंदर उसका एस ऑर्बिटल होगा। अब इनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो डिपेंड करती है इनके, अ, एटॉमिक नंबर पे और इनके, अ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे। D block element show diverse oxidation state from one plus one to plus seven. D block जो एलिमेंट्स हैं वो बहुत सारी तरह की ऑक्सीडेशन स्टेट को शो करते हैं, इसीलिए तो हम कहते, कहते हैं Variable Oxidation State. इनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो वेरिएबल है, कांस्टेंट नहीं है। अगर हम रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स की बात करें तो हमारे पास जैसे वन ए ग्रुप था उसकी प्लस वन थी, टू ए ग्रुप की प्लस टू थी, तो अब उनकी क्या है कांस्टेंट आ रही है, प्लस टू है तो उनकी स-, हमेशा जो है प्लस टू ही ऑक्सीडेशन स्टेट रहती है। कभी-कभी वो अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है एक से चेंज कर सकते हैं। लेकिन डी ब्लॉक एलिमेंट्स जो है इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट बहुत ही ज़्यादा जो है वो डाइवर्स होती है। एक से लेकर सेवन तक इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट जाती है। ये कभी प्लस वन शो करते हैं, कभी plus two, plus three, plus four, plus five, plus seven तक ये शो कर सकते हैं। तो इसीलिए इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वेरिएबल होती है, बहुत चेंज होती रहती है, क्योंकि ये डिफरेंट तरह से इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर सकते हैं। ये इलेक्ट्रॉन को लूज़ करते हैं और ये बॉन्डिंग जो करते हैं ये दो ऑर्बिटल से बॉन्डिंग करते हैं, इसीलिए इनकी इतनी ज़्यादा Oxidation States जो है आ रही हैं। ये अपने थ्री डी ऑर्बिटल से भी बॉन्डिंग कर सकते हैं, ये अपने फोर एस ऑर्बिटल से भी बॉन्डिंग कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों जो है वो ये इनके लास्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आते हैं, इसीलिए इन दोनों ऑर्बिटल से ये जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं ये बॉन्डिंग कर सकते हैं। Due to very small energy differences between three D orbital and four S orbital, both orbitals take part in bond formation. अब ये दोनों ही बॉन्ड में पार्ट क्यों लेते हैं, दोनों ही बॉन्ड फॉर्मेशन क्यों करते हैं? वो इसलिए करते हैं क्योंकि डी ऑर्बिटल की जो एनर्जी है वो तकरीबन सिमिलर है, सेम ही है एस ऑर्बिटल की एनर्जी से। इन दोनों की एनर्जी जो है वो तकरीबन सिमिलर है, तो इलेक्ट्रॉन इन इससे लूज़ होगा तो इससे भी लूज़ हो सकता है। दोनों ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन जो है वो लूज़ कर सकते हैं। तो दोनों ऑर्बिटल जो है ये पार्ट टेक पार्ट करते हैं बॉन्ड फॉर्मेशन के अंदर। बॉन्ड जब बनेगा तो इन दोनों में कोई भी जो ऑर्बिटल है वो अपना इलेक्ट्रॉन जो है लूज़ कर सकता है। तो इसमें सबसे कम जो इन दोनों में से जो कम एनर्जी है वो एस ऑर्बिटल की है, तो एस ऑर्बिटल जल्दी से इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा, उसके बाद जो है डी ऑर्बिटल ये लूज़ करेगा। लेकिन इन दोनों की तकरीबन सिमिलर है तो इन दोनों में से कोई भी एक जो है इलेक्ट्रॉन लूज़ कर सकता है, या फिर ये दोनों ही इलेक्ट्रॉन लूज़ कर रहे होंगे और दोनों ही बॉन्ड की फॉर्मेशन के अंदर पार्ट ले रहे होंगे। Three D series zero point five in three D series oxidation state increase from scandium to manganese. Three D series के अंदर अगर हम बात करें तो स्कैंडियम से हम मैग्नीज़ की तरफ जाते हैं, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc तक जाते हैं। तो इन इनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो अगर हम थ्री डी सीरीज़ के अंदर देखें तो इंक्रीज़ होती है स्कैंडियम टू मैग्नीज़। अगर हम स्कैंडियम से मैग्नीज़ तक जाएंगे तो वहाँ से क्या होगी, ये इंक्रीज़ होगी। उसके बाद फिर से जिंक तक जो है ये डिक्रीज़ होगी। तो इसके अंदर देख लें, यहाँ से ये स्कैंडियम से मैग्नीज़ तक, यहाँ से यहाँ तक जाने तक ये क्या होगी, इनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो क्या होगी, इंक्रीज़ होगी। लेकिन मैग्नीज़ से आगे जाएंगे तो इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट फिर से क्या होगी, डिक्रीज़ होती रहेगी। और यहाँ से स्कैंडियम की जो होगी उससे ज़्यादा होगी टाइटेनियम की ऑक्सीडेशन स्टेट। ज़्यादा का मतलब है वो ज़्यादा डाइवर्स शो करेगा। मिसाल के तौर पे स्कैंडियम जो है वो फिर, फिर सिर्फ प्लस टू शो कर रहा है तो ये प्लस टू भी करेगा, प्लस थ्री भी कर सकता है। ये जो है प्लस थ्री प्लस फोर भी कर सकता है। तो इस तरह से प्लस टू तो करेगा ही, लेकिन प्लस थ्री प्लस फोर भी ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकता है। तो जैसे ही हम स्कैंडियम से आगे जाएंगे तो ये इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती है और इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट डाइवर्स होती जाती है। मैग्नीज से आगे जाने तक इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, कम होती जाती है। और जिंक की जो है ऑक्सीडेशन स्टेट वो होती है प्लस टू। तो जिंक की ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे इस ग्रुप में सबसे कम होती है, प्लस टू होती है। और ये जो है एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है जो कि है प्लस टू। बाकी के ये जो है ये डाइवर्स करते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकते हैं। मोस्ट कॉमन जो ऑक्सीडेशन स्टेट है इनकी वो है प्लस टू। मोस्ट कॉमन का मतलब है इनमें से हर एलिमेंट, तकरीबन हर एलिमेंट जो है वो क्या कर सकता है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट ज़रूर शो करेगा। तो ये जो है ये सब elements plus two oxidation state तो शो करेंगे ही, और साथ में ये दूसरी भी ऑक्सीडेशन स्टेट जैसे plus three, plus four, plus five भी शो करेंगे। इसीलिए इनमें जो सबसे कॉमन है वो प्लस टू है, मतलब प्लस टू सब एलिमेंट्स शो करेंगे। Element first lose electrons from four four S then three D. तो एलिमेंट्स क्या करेंगे, क्योंकि फोर एस इनका लास्ट ऑर्बिटल है, ठीक है, तो फोर एस इनका क्या है, लास्ट ऑर्बिटल है, इसीलिए इसमें से सबसे पहले ये इलेक्ट्रॉन लूज़ करेंगे, उसके बाद ये थ्री डी में से लूज़ करेंगे कि क्योंकि फोर एस जो है वो थ्री डी से कम है, नीचे है और इसकी एनर्जी इससे थोड़ी सी कम है, तो इसीलिए ये उसके बाद थ्री डी में से इलेक्ट्रॉन को लूज़ करेंगे। तो अब इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट थोड़ी सी देख लेते हैं और इनको देखते हैं कि इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे बन रही है और इलेक्ट्रॉन ये कैसे लूज़ करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास है स्कैंडियम। अब इनकी यहाँ पर लिखी हुई है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में यहाँ पर एक लिखा हुआ है ए आर। ए आर का मतलब है हमारे पास आर्गन, और आर्गन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है 18। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है 18 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आर्गन की सेम होगी, मतलब one S two, two S two, two P six, three S two, three P six and ये हमारे पास जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाती है ये पूरी आर्गन की है, इसके अंदर 18 इलेक्ट्रॉन आते हैं, तो ये सब की सेम होगी। बाकी आगे जो है ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डिफरेंट होगी जो कि यहाँ पर हमने लिखी है। तो अब यहाँ पर क्या है, सबसे पहले स्कैंडियम है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फि लास्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या आती है, थ्री डी वन और four S two. Four S two इसका जो है कंप्लीट होगा और थ्री डी वन के अंदर इसका वन इलेक्ट्रॉन होगा। तो सबसे पहले ये क्या करेगा, यहाँ से फोर एस से इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा, दो इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगी प्लस टू। फिर यहाँ पर एक और यहाँ से इलेक्ट्रॉन ये लूज़ करेगा, इसमें से जब इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा डी ऑर्बिटल में से, तो इसकी जो टोटल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी वो प्लस थ्री होगी। तो ये यहाँ पर टू यहाँ से लूज़ करेगा, एक यहाँ से, तो प्लस थ्री हो गई। सिर्फ यहाँ से करेगा तो प्लस टू हो। तो क्या करेगा, अगर स्कैंडियम ने दो इलेक्ट्रॉन सिर्फ लूज़ किए हैं तो ये फोर एस में से इसने लूज़ किए हैं और यहाँ से इसकी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई। लेकिन अगर इसने एक डी ऑर्बिटल में से लूज़ किया है और दो यहाँ से लूज़ किए हैं तो इसकी टोटल इलेक्ट्रॉनिक जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस थ्री हो जाएगी। उसके बाद टाइटेनियम है, टाइटेनियम की भी ऑक्सीडेशन स्टेट में सिर्फ यहाँ पर थ्री डी और फोर एस आते हैं लास्ट में, बाकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम होती है। तो थ्री डी के अंदर टू इलेक्ट्रॉन और फोर एस के अंदर भी टू इलेक्ट्रॉन इसके आते हैं। अब टाइटेनियम कहाँ से बॉन्ड बनाएगा, तो ये सबसे पहले यहाँ से ये फोर एस से दो इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो इसकी वैलेंसी हो जाएगी प्लस टू, और फिर यहाँ से थ्री डी से अगर ये इलेक्ट्रॉन लूज़ करे तो एक यहाँ से इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो टोटल इसकी प्लस थ्री वैलेंसी हो जाएगी, और यहाँ से दूसरा इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो प्लस फोर हो जाएगी, मतलब दो यहाँ से और दो यहाँ से, टोटल प्लस फोर इसकी वैलेंसी हो सकती है। तो plus two plus three plus four इसकी वैलेंसी टाइटेनियम की हो सकती है। उसके बाद वैलेंसी वेनेडियम की जो है वो होगी, यहाँ से प्लस टू लूज़ करेगा तो प्लस टू वैलेंसी हो जाएगी, और उसके बाद यहाँ से तीन इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो plus three plus four plus five तक इसकी वैलेंसी हो सकती है। तो इस तरह से यहाँ पर हमारे पास जो तीन एलिमेंट इनकी वैलेंसी ये आपके पास लिखी हुई है। सिंपल है, आपको सिर्फ इतने इलेक्ट्रॉन वहाँ से लूज़ करने हैं और वहाँ से उसकी वैलेंसी उतनी बन जाती है।
उसके बाद क्रोमियम जो है इसके केस में थोड़ा सा डिफरेंस हमारे पास आ रहा है, क्योंकि क्रोमियम का क्या करता है, ये स्टेबल होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन फोर एस से ट्रांसफ़र कर देता है फाइव डी डी के अंदर, जिसके पास यहाँ पर फोर एस के अंदर इसका वन इलेक्ट्रॉन आ जाता है। तो इसीलिए फोर एस के अंदर वन है तो यहाँ से सबसे पहले वन इलेक्ट्रॉन ये लूज़ होगा, ये लूज़ होगा तो क्या होगा, इसकी प्लस वन भी वैलेंसी आ सकती है। बाकी इतने जो हमने एलिमेंट देखे थे उसमें प्लस वन किसी की भी वैलेंसी नहीं थी, लेकिन ये क्योंकि इसका फोर एस में वन इलेक्ट्रॉन है इसीलिए ये प्लस वन भी वैलेंसी शो कर सकता है। अगर प्लस वन शो करेगा तो उसके बाद ये जो है इसका स्टेबल हो जाएगा। लेकिन और इसको अगर हम हीट करेंगे तो हीट के बाद ये और भी इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल से लूज़ करने लगेगा, जिसके बाद इसकी जो है अगर ये एक इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो टोटल दो हो जाएंगे, plus two valency, plus three, plus four, plus five, plus six तक इसकी वैलेंसी हो सकती है, जिसके बाद इन दोनों ऑर्बिटल में सारे इलेक्ट्रॉन्स ये लूज़ कर देगा, तो इसकी वन से सिक्स तक क्रोमियम की वैलेंसी हो सकती है। उसके बाद हमारे पास मैग्नीज़ है। मैग्नीज़ जो है इसकी वैलेंसी हमारे पास आ सकती है प्लस टू पहले, क्योंकि फोर एस से ये दो इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो इसकी वैलेंसी प्लस टू हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से फाइव डी से ये इलेक्ट्रॉन लूज़ करने लगेगा, क्योंकि ये जो फाइव डी है ये ऑर्बिटल यहाँ पर क्या है, हाफ फिल्ड है, और हाफ फिल्ड है तो स्टेबल होगा, तो इसीलिए इसको हीट देनी पड़ेगी, तब जाके ये ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तब जाके ये इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा। और लूज़ करेगा तो यहाँ पर plus three, plus four, plus five, plus six तक और प्लस सेवन तक इसकी वैलेंसी आ सकती है। तो टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन्स ये दोनों ये यहाँ से लूज़ कर देगा और सारी इसकी वैलेंसी जो है सेवन तक आ सकती है। तो मैक्सिमम वैलेंसी जो है यहाँ पर हमारे पास आ रही है मैग्नीज़ की, जो कि है प्लस सेवन। बाकी किसी भी एलिमेंट की प्लस सेवन वैलेंसी नहीं है, सिर्फ मैंगनीज़ की जो है वो हाईएस्ट वैलेंसी है इस पूरे सीरीज़ के अंदर, थ्री डी सीरीज़ के अंदर। उसके बाद हमारे पास है आयरन एफ ई। तो ये जो भी हम एलिमेंट डिस्कस कर रहे हैं ये हम एक थ्री डी सीरीज़ के डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन इसके अंदर जो नीचे आएंगे ग्रुप के अंदर उनकी भी वैलेंसी ऐसे ही सेम ही होगी, क्योंकि वो उनका एटॉमिक नंबर और उनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम ही आएगी। लेकिन सिर्फ यहाँ पर एन जो है थ्री डी जैसे आ रहा है, यहाँ पर फोर डी आ जाएगा और फोर एस की जगह फाइव एस आ जाएगा। तो इस तरह से नीचे ग्रुप में जाने से ये चेंज होंगे, एन जो है सिर्फ चेंज होगा, बाकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम होगी, इसीलिए उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी नीचे जाने से सेम होगी। तो इसीलिए बाकी ग्रुप्स की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है, बाकी जो सीरीज़ है उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट वो सेम होगी। अब आते हैं आयरन पे। एफ ई, आयरन की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो सबसे पहले प्लस टू शो करेगा, जो कि हमारी फोर एस से दो इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे। उसके बाद एक इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से लूज़ करेगा तो ये प्लस थ्री हो जाएगी। ये दो जो है ये मोस्ट कॉमन वैलेंसी है आयरन की, जिसके अंदर ये उसके बाद स्टेबल हो जाएगा, थ्री डी फाइव हो जाएगा ना, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला जाएगा तो ये फाइव हो जाएगा, तो इसकी थ्री डी फाइव अगर हो गया तो उसके बाद ये स्टेबल हो जाएगा और उसके बाद ये इलेक्ट्रॉन लूज़ नहीं करेगा। लेकिन और ज़्यादा एनर्जी देने पर और ज़्यादा हीट देने पर ये कुछ इलेक्ट्रॉन लूज़ कर सकता है, जैसे कि यहाँ से तीन इलेक्ट्रॉन लूज़ कर सकता है, जैसे कि four plus four plus five और प्लस सिक्स तक इसकी वैलेंसी आ सकती है। लेकिन ये वैलेंसी इतनी ज़्यादा कॉमन नहीं है, इसकी प्लस टू और प्लस थ्री ये बहुत ज़्यादा कॉमन वैलेंसीज़ हैं। कोबाल्ट की जो है ये पहले यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो प्लस टू हो जाएगी, और यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, प्लस थ्री और प्लस फोर। और उसके बाद क्योंकि इसका जो इसके अंदर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं तो इसके बाद ये स्टेबल हो जाएगा, फाइव तक ये थ्री डी फाइव हो जाएगा तो ये स्टेबल हो जाएगा। उसके बाद ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन लूज़ नहीं करेगा, सिर्फ फोर तक ही इसकी वैलेंसी हो सकती है। निकल के अंदर क्या होगा, टू इलेक्ट्रॉन यहाँ से फोर एस से लूज़ करेगा तो इसकी हो जाएगी प्लस टू वैलेंसी, और यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन्स लूज़ कर सकता है प्लस टू प्लस फाइव, इसकी प्लस फाइव भी वैलेंसी जो है वो कभी कभी शो करता है, लेकिन ज़्यादा रेयर नहीं है। उसके बाद कॉपर जो है यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन लूज़ करेगा, क्योंकि कॉपर ने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से डी ऑर्बिटल में ट्रांसफ़र कर दिया है तो इसका जो है ये डी ऑर्बिटल स्टेबल हो गया है, इसके अंदर टेन इलेक्ट्रॉन आ गए हैं। अब एक यहाँ से लूज़ करेगा तो क्या हो गया, इसकी प्लस वन वैलेंसी हो गई। लेकिन इसने फोर एस ने एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी के अंदर ट्रांसफ़र किया है तो उसकी वो जो है वापसी ले लेगा अपना, फोर एस जो है ये अपना एक इलेक्ट्रॉन वापसी थ्री डी से वापसी ले लेगा और वो भी बॉन्डिंग के अंदर शामिल कर देगा, जिसकी वजह से इसकी प्लस टू वैलेंसी भी आ सकती है। तो इस तरह से इसकी दो वैलेंसीज आ गई, प्लस वन और प्लस टू। उसके बाद जो है ज़्यादा ये इलेक्ट्रॉन लूज़ नहीं करेगा। जिंक के अंदर देखें तो यहाँ पर ये जो है ये थ्री डी क्या है, स्टेबल है, इससे इसके अंदर कंप्लीट टेन इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं। और यहाँ पर फोर एस जो है ये दो इलेक्ट्रॉन्स लूज़ करेगा, तो जिसकी वजह से जिंक के अंदर सिर्फ प्लस टू ही वैलेंसी होगी। उसके बाद ये डी ऑर्बिटल में से कोई भी इलेक्ट्रॉन लूज़ नहीं करेगा। उसके बाद एक सेल्फ असेसमेंट के कुछ क्वेश्चन हैं, इनको देख लेते हैं। सेल्फ असेसमेंट में हमारे पास क्या आ रहा है, write the electronic configuration of the following elements हमें दिए हुए हैं, उनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमें लिखनी है। तो पहला एलिमेंट है वेनेडियम, क्रोमियम, निकल और टाइटेनियम। चार एलिमेंट्स हमें दिए हुए हैं, इनके एटॉमिक नंबर आप देख सकते हैं। वेल वेनेडियम का जो है ट्वेंटी थ्री है। ये सभी इनके जो नंबर हैं वो ट्वेंटीज़ में आ रहे हैं, तो इसका मतलब है ये कौन से एलिमेंट्स हैं, सारे थ्री डी सीरीज़ के एलिमेंट्स हैं। इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करें तो पहले आएगा one s two, two s two, two p six, three s two, three p six. ये जो है आर्गन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है। यहाँ तक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है एटीन इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं, जो कि हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि ये आर्गन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इसलिए यहाँ पर ए आर भी हम लिख सकते हैं। तो इन तो सभी में यहाँ तक सेम आएगा, एटीन तक सेम आएगा। बाकी जो है इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो यहाँ से थोड़ी सी चेंज होगी। फोर एस के अंदर इसके टोटल एटीन हो गए तो ये दो ये हो गए, फोर एस के अंदर टू इलेक्ट्रॉन्स ट्वेंटी हो गए और ट्वेंटी थ्री है तो डी के अंदर इसके थ्री इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। और यहाँ पर कंप्लीट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। आपने फर्स्ट ईयर के अंदर ये पूरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सीखी थी, जिसके अंदर आपने ऐसे एरोज़ बना के हुए पूरा मेथड आपने सीखा था। उसके बाद मैग्नीज़ के अंदर ट्वेंटी फाइव इलेक्ट्रॉन है तो ये एटीन तक या सारा सेम हो जाएगा, आर्गन की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर 18 है तो ये 2 इलेक्ट्रॉन्स इसके अंदर आ जाएंगे, 20 हो जाएंगे और थ्री डी के अंदर 5 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, जिससे ये कितने हो जाएंगे, 25 पूरे इलेक्ट्रॉन्स इसके हो जाएंगे। उसके बाद टाइट निकल है हमारे पास, निकल के 28 इलेक्ट्रॉन्स हैं और इसके अंदर 18 इलेक्ट्रॉन्स आर्गन की सेम कॉन्फ़िगरेशन ये आ जाएगी जो हमने लिखी है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. उसके बाद फोर एस के अंदर इसका 2 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, जिसके अंदर इसके टोटल 20 यहाँ तक हो गए और उसके बाद 8 इलेक्ट्रॉन डी ऑर्बिटल में आ जाएंगे, जिससे इसके 28 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। टाइटेनियम के 22 इलेक्ट्रॉन्स हैं तो इसके अंदर आर्गन के अंदर जो है ये पूरे 18 यहाँ तक आ जाएंगे और उसके बाद जो है 2 इलेक्ट्रॉन्स इसके फोर एस में आएंगे, जिसकी वजह से इसके कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, 20 हो गए और थ्री डी के अंदर इसके 2 इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, जिसकी वजह से इसके टोटल 22 इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट हो गए। और इस तरह से ये पूरी अगर आपने पूरे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी है तो ये सारे जो है यहाँ तक ये आप सारे इन लाइंस में भी लिख सकते हैं, जिससे आपकी ये पूरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो जाएगी। और ये जो है ये आपके मोस्ट मेन है और ये हमारे पास लास्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है इन एलिमेंट्स की। तो आगे चलते हैं, अब आ जाते हैं Catalytic Activity पर। Catalytic Activity से क्या मतलब है, हम एक हमने पढ़ा था कैटलिस्ट। कैटलिस्ट क्या होता है, एक ऐसा सब्सटेंस जो किसी भी केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप कर देता है और उसकी स्पीड को बढ़ा देता है ताकि वो रिएक्शन जल्दी से हो जाए और हमें जल्दी प्रोडक्ट मिल जाए। इस, उस सब्सटेंस को हम कहते हैं कैटलिस्ट। तो कैटलिस्ट एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि रिएक्शन को स्पीड अप करता है। कोई भी रिएक्शन अगर हो रहा है, सपोज़ हमारे पास एक हो रहा है H two plus O two और इसमें हमारे पास बन रहा है वाटर एच टू ओ, तो इसके अंदर ज़्यादा कैटलिस्ट की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे ही एग्जांपल के लिए मैंने लिख दिया है। तो इसके अंदर क्या होता है, हमें कैटलिस्ट को एक यूज़ करना होता है। अगर हम इस रिएक्शन के अंदर एक कैटलिस्ट को इंसर्ट कर देते हैं, वो कैटलिस्ट क्या करेगा, इस रिएक्शन की स्पीड को बढ़ा देगा और जल्दी जल्दी से ये रिएक्शन होगा और जल्दी से हमें प्रोडक्ट मिलेंगे। और ये कैटलिस्ट जो है ये एक्चुअली क्या करता है, इसकी स्पीड बढ़ा देता है, रिएक्शन की स्पीड बढ़ा देता है। साथ में ये कैटलिस्ट इस रिएक्शन के अंदर कन्वर्ट नहीं होगा, इस रिएक्शन के प्रोडक्ट के अंदर कैटलिस्ट नहीं मौजूद होगा। ऐसा नहीं कि एच टू ओ के अंदर निकल आ जाए और ये इसके अंदर, इसके मॉलिक्यूल के अंदर ही एन आई लग जाए, ऐसा नहीं होगा। मतलब ये रिएक्शन के अंदर खुद पार्ट नहीं लेगा, रिएक्शन खुद रिएक्शन नहीं करेगा, सिर्फ ये रि-, इन, इसके रिएक्शन की स्पीड को बढ़ा देगा और ये खुद जो है लास्ट में अलग ही होगा, इस रिएक्शन के अंदर पार्ट नहीं लेगा और इसको हम कहते हैं कैटलिस्ट। तो अब Catalytic Activity का मतलब है ये जो है हमारे पास डी ब्लॉक एलिमेंट, ये कैटलिस्ट के तौर पे ज़्यादा यूज़ होते हैं। Most of the, uh, transition elements and their compounds serve as a catalyst in numerous chemical reaction.
बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस के अंदर हमारे पास ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स यूज़ होते हैं एज अ कैटलिस्ट। कैटलिस्ट के तौर पे इन्हें बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है ट्रांजिशन एलिमेंट्स को, क्योंकि इनके अंदर एक एक्टिविटी है, Catalytic Activity है, ये कैटलिस्ट के तौर पे एक्ट कर सकते हैं। सारे एलिमेंट्स कैटलिस्ट के तौर पे एक्ट नहीं कर सकते। रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स में जो है वो कैटालिटिक एक्टिविटीज़ नहीं होती, उन्हें हम कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ नहीं कर सकते। हमारे पास सिर्फ ट्रांजिशन एलिमेंट्स को ही हम कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ करते हैं। अब कुछ एग्जांपल्स हैं हमारे पास। It speed up the chemical reaction, ये हमारे पास केमिकल रिएक्शन को क्या करता है, स्पीड अप करता है। और इसके कुछ एग्जांपल्स हैं जैसे कि addition of alkene, addition reaction of alkene. Alkene की हम एडिशन रिएक्शन करते हैं, कभी भी हमें अल्कीन जो होते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हम आगे पढ़ेंगे, उन दोनों को अगर हमें ऐड करना होता है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं निकल को। निकल एक कैटलिस्ट होता है जो इन दोनों को ऐड करने के रिएक्शन को स्पीड अप कर देता है। दूसरा हमारे पास है सिंथेसिस ऑफ अमोनिया। जैसे कि हम अमोनिया जब बनाते हैं हैबर बोस्च प्रोसेस से, तो उसके अंदर हम आयरन को एज ए कैटलिस्ट यूज़ करते हैं, आयरन को यूज़ करते हैं ताकि वो अमोनिया की प्रोडक्शन को, उसकी स्पीड को बढ़ा दे। तो इसी इस तरह से अमोनिया की सिंथेसिस में हम इसको यूज़ करते हैं। अभी हमने एक प्रोसेस पढ़ा था कॉन्टैक्ट प्रोसेस, जिसके अंदर हम क्या बना रहे थे, सल्फ्यूरिक एसिड बना रहे थे। तो हमारे पास था एच टू एस ओ फोर, ये सल्फ्यूरिक एसिड था, हम ये बना रहे थे। तो हमने क्या किया था, एक कैटलिस्ट को यूज़ किया था जो कि कॉन्टैक्ट टावर के अंदर एक हमारे पास बना रहा था, कॉन्टैक्ट टावर के अंदर रिएक्शन कर, रिएक्शन की स्पीड को बढ़ा रहा था। वो कैटलिस्ट था V two O five, vanadium pentoxide. तो इसके अंदर ये वेनेडियम जो है ये एक ट्रांजिशन एलिमेंट है। तो इसके अंदर भी हमारे पास क्या यूज़ हो रहा है, एक कैटलिस्ट यूज़ हो रहा है जो कि वेनेडियम है, और ये वेनेडियम एक ट्रांजिशन एलिमेंट है। तो इसका मतलब है ट्रांजिशन एलिमेंट ही ज़्यादा तौर पर कैटलिस्ट के तौर पर यूज़ होते हैं। वाटर स्प्लिटिंग, वाटर स्प्लिटिंग हमारे पास क्या है, पानी को तोड़ना। पानी के तोड़ने आ, हमें जो है पानी को अगर हम तोड़ते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अंदर, तो इसके अंदर भी हमारे पास एक कैटलिस्ट यूज़ होता है जिसे हम कहते हैं आर यू, ये है रुथेनियम। और आगे चलते हैं, कुछ ये हम देखते हैं कि कैसे ये स्पीड अप तो करते हैं, ये हमें पता चल गया, कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ होते हैं, लेकिन इनके अंदर ऐसी क्या प्रॉपर्टी है जो कि ये कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ हो पा रहे हैं। तो इनके अंदर जो प्रॉपर्टी है कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ होने के लिए वो यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो transition elements have variable oxidation state, they can easily lose or gain electron from reactant and form more reactive, reactive intermediate which form product rapidly. तो ट्रांजिशन एलिमेंट्स की क्या है, ऑक्सीडेशन स्टेट वेरिएबल है, बहुत ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट ये शो करते हैं, इस वजह से ये कैटलिस्ट बन पाते हैं। मतलब ये जो Catalytic Activity है ये डिपेंड करती है वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट पर। किसी एलिमेंट की अगर वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं है तो वो ज़्यादा कैटलिस्ट के तौर पे एक्ट नहीं करेगा। वेरिएबल Oxidation State का मतलब है वो अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट को चेंज करते रहते हैं, कोई भी ऑक्सीडेशन स्टेट वो अब अपना सकते हैं, plus two, plus three, plus four. और इसका मतलब है ये they can easily lose or gain electron. अगर दो इलेक्ट्रॉन लूज़ करने होंगे तो भी वो कर देंगे, फोर इलेक्ट्रॉन लूज़ करने होंगे तो भी वो कर देंगे। तो मतलब जल्दी से वो इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर सकते हैं या गेन भी कर सकते हैं। तो इजीली वो इलेक्ट्रॉन को गेन या लूज़ कर सकते हैं। और ये क्या करते हैं, रिएक्टेंट से जो भी रिएक्टेंट हैं उनसे इलेक्ट्रॉन को लूज़ कर सकते हैं, उनसे इलेक्ट्रॉन को ले लेते हैं और उसके बाद एक नए इंटरमीडिएट बनाते हैं, मतलब बीच वाले ऐसे कंपाउंड बनाते हैं जो कि ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। सपोज़ हमारे पास एक कैटलिस्ट है, ये क्या करेगा, इस हाइड्रोजन को क्या करेगा, सबसे पहले इसको रिएक्ट कर लेगा, हाइड्रोजन को एब्जॉर्ब कर लेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ये हाइड्रोजन जो है एटॉमिक हाइड्रोजन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, फ्री रेडिकल के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, जिसके बाद ये एटॉमिक हाइड्रोजन और ज़्यादा रिएक्टिव होता है और ये जल्दी से रिएक्शन करता है। तो इस तरह से ये इस स्पीड को बढ़ाते हैं, रिएक्टेंट से ये रिएक्शन करते हैं और उसके बाद इंटरमीडिएट कंपाउंड बनाते हैं जो कि ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, और वो ज़्यादा रिएक्टिव इंटरमीडिएट कंपाउंड जल्दी से क्या करते हैं, रिएक्शन करके और उसमें जल्दी से प्रोडक्ट बना लेते हैं। तो इसीलिए हम कहते हैं कि ये स्पीड अप कर रहे हैं रिएक्शन को। Also have active site where reactant molecules can absorb. इनके पास एक्टिव साइट होती है, इनके पास ऐसी जगह होती है जहाँ से वो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स को एब्जॉर्ब कर सकते हैं और एब्जॉर्ब करके फिर से रिलीज़ करेंगे तो क्या होगा, इनके पास और ज़्यादा जो है वो रिएक्टिव जो मॉलिक्यूल्स हैं वो होंगे और उसके बाद रिएक्शन जल्दी हो जाएगा। तो इस तरह से दो इनके पास प्रॉपर्टीज़ हैं, एक है Variable Oxidation State और एक है एक्टिव साइट इनके पास मौजूद है जिससे वो एब्जॉर्ब करते हैं मॉलिक्यूल्स को, और इस तरह से ये सर्व करते हैं एज अ कैटलिस्ट। तो इसीलिए इनकी Catalytic Activity होती है। ये था आज का हमारा लेक्चर। होपफुली आपको लेक्चर पसंद आया होगा। आज हमने दो कैटेगरीज, दो हमारे पास फीचर्स को डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट जो फीचर्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching.